असलाम अलेकुम नाजरीन मैं हूल वीना और आप देखे प्रोग्राम इंसाइड इनियूज नाजरीन क्रोना वाइरस कोवर्ड-19 की वज़े से पाकिस्तान में नहीं बलके दुनिया भर में जो नॉर्मल जिन्दगी नॉर्मल लाइफ है डेली रूटीन वो सबकी डिस्टर्ब है पाकिस्तान में तो पार्शली डिस्टर्ब है अलहमदुलेला इतना ज्यादा करफ्यू हो चुका है कंप्लीटली लॉक डाउन है लोग घरों में मैसूर हो के रह गहे हैं लोग जो हैम एक सोशल डिस्टंसिन तो कर रहे हैं जो एक पारामीटर है में जिससे वो अपने आपको बचा सकते हैं वो तो वह कर रहे हैं साथी साथ वो completely घरों में जो है isolation का शिकार है और वो एक quarantine life गुजार रहे है साथी साथ economy भी disrupt हो रही है बहुत सारे ममाले की overall जो market है stock markets काफी ममाले की वो disturb होने के बाद अब finally पाकिस्तान की stock market के उपर भी मन्फी असरात मुरतिब होना शुरू हो गए है दूशे जाने संध हकूमत की गदमाद को बहुत सराहा गया पिछले कई दिनों सीम मुरादली शाह साथ को भी बहुत ज़ादा जो है उनकी तारीफे हुई जो उनके opposition जमातों से जो उनकी बाकी जमातों से जो competitive जमातों से जो लोग थे जो उनको पसंद करने वाले लोग थे उनको सराया लेकिन आइस्ता आइस्ता facts जब अब सामने आ रहे हैं जिस तरह पहले भी criticism हो रहा था और अब भी criticism हो रहा है school के हवाले से school की education के हवाले से कुछ criticism हुआ लेकिन उसके उपर उनका stance ही आया है उक्सान कम होगा लेकिन दूसरी जानेब अगर हम यह stance यह measure देखें कि section 144 impose कर दिया गया है पूरे मुल्क में और यह एक partial curfew या partial lockdown की सूरतहाल है जहां पर take away और delivery का कहा गया था कि आप खाना कर सकते हैं लेकिन आप dine-in नहीं कर सकते रेस्टरांट को खास तोर पे कहा गया है कि अगर वो यह violation करते हैं तो इसकी इनको सजा भुकतनी पड़ेगी पुलिस जो है constantly हर जगा अपनी ड्यूटी ने बहा रही है लेकिन दूसरी जानेब हमने यह भी देखा कि बहुत सारी शॉप्स के ऊपर जो बहुत सारे इदारे हैं यहां पर unfortunately मैं उस इदारे का नाम तो नहीं ले सकती लेकिन बहुत सारी jurisdictions में वो जा रहे हैं महां पर लोग का समान उठा रहे हैं और इस तरह की conditions बना रहे हैं महां पर कि लोग को blackmail कर रहे हैं और वो इदारा जो है एक तरह से इंक्रोच्मेंट की सपोर्ट भी कर रहा है और openly कहरा है वो कि आप एक लाग बीस जार रुपए दे दें दो मैने बाद फिर वापस दे दीजगा फिर हम आपका generator दे देंगे तो यह कौन सी सूरत हाल है यह किस किसम की administration administrative law की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे separation of power बहुत जरूरी होता है separation of powers के ही जरिये जो overall हमारा system है चाहिए अगर हम 18 constitutional amendment की बात करें हर सूबे के पास अख्तियार है तो अगर CM मुरादली शाह साथ भी अच्छा काम कर रहे है monitoring का तो उनको हर इदारे के उपर monitoring करनी चाहिए कि एक तरफ तो restaurant बंद है business तबाह हो रहा है जो लोग जो daily wages के ऊपर काम करते हैं उनका क्या होगा क्या इसका mechanism हमने सोचा क्या उन लोगों का हमने सोचा या हकूमत वक्त ने या फिर सूबे के लावा overall वफा की तरफ से किसी ने सोचा कि वो daily wages पे काम करने माले लोग उनका क्या होगा और इस तरह तो take away भी खत्रे में ह सकता है कि अगर डिफरेंट इपार्टमेंट से लोग आएंगे और उनको कहेंगे कि आप इंकरोच्मिंट कर रहे हैं वह सफाई के रिए समान थोड़ा बाहर रख रहे हैं उनका समान लेकर जाया जा रहे है तो यह कंदिशन जो है इसे हमारे प्रॉब्लम्स जो है मुल्क में पर हम देख रहे हैं कि लोग घरों में हैं और लोग को कौरिंटीन लाइफ का कहा जा रहा है कि आप घर पे रहें ताके ये वाइरस आपको मतासर ना कर सके और जल्दी खतम हो जाया हलात दुरस्त हो जाएं इसके ओपर कुछ अगर मैं आप से जानू कि कुछ मेजर्स के ओप पर लोग तनकीद कर रहे हैं जिस तरह ये पार्शल लॉक डाउन के सूरत हाल से जो डेली विजिस पर काम करने मारे लोग हैं इनके अवाले से सोचा नहीं गया इस पर क्या कहें गया आप देखिए बिसमिल्ला अर्म रखीम अलवी ना बात ये कि आज अगर हम लुक्साना कामात नहीं हैं ये सिर्फ सिंद के रहने वाले लोगों के लिए की है और पुरी दुनिया में इस वक डाउन है ये भी आप देखनें कि लोग डाउन एजब पुरी दुनिया के अंदर जहां जहर जहां जन मुलकों में किया गया है उसक्षिशन 144 तो पज्जाब में घुर और पूरे मुल्क में इंपोज होगा है लेकि 144 और साथ में लोग डाउन अगर में बात करूं तो यह तो अलग अलग चीज़ है 144 तो बात यह करके अमर्जनसी नाफिस कर दी जाए किसी जगह पर किसी सीकुरिटी काहलात को देखर तो 144 तो यह लगती रहती है लेकिन यह फ्वरा थोड़ा सा थोड़ा सा कून के अंदर आजएं यह देख लें के सबसे पहले बात है कि पहला जो डियाग्न्मोस हुआ पहला जो पेशन था जो के अर्ण से माइगरिट कर के कराची में यह यह वह जब आया तो उस वह सबसे पहले जो हम लोग ने एक जो है वह जो भी बताया है कि एजुकेशन केंद जो बचे थे उन पर जलती जो है वो यह डिलीवर हो सकता था तो बहुत सरी चीज़ hormone जो होती ही वो फेसले करती है हुआ मेले और जो वी बात ही है जो फेसले आज ही हम लोगों ने किये कारूबार होता है वह सारा बंद किया जायागा लेकिन आज आज यह आप सम्झे कर अब लट हूगे है सारा है बजार बंद ऊने के उन्होंने ने क्टेट को चैनलेंज कर दिये घिए यहां थीक है यह तेम हमारी असोसियेशन ब confident me मौल्स बन रहे हैं मैं आपको सुबा को जुआ वो मैं आपको बता रहा हूँ लेकिन बारहाल जो स्टेट हरकत में आती है तो स्टेट ने जब हरकत शुरू की तो बंद करना पड़ा मजूरतन लेकिन ये बंद हम खुशी के लिए नहीं कर रहे हैं ये अवाम की बेतरी के लिए तो आप बड़े स्केल के ओपर बात करें ना कि जिस तरह आप जो ट्रेडिंग और बिसनस की तरफ से ये उनकी शिकायत आई लेकिन जो डेली विजिस के लोग हैं जो आगर रोज घर से निकलेंगे तो फिर कुछ कमाएंगे और खाएंगे उनका क्या होगा उसके लिए आज भी सीम साब की एक मिटिंग हुई है तमाम यहां हमारे जो एंजियूज हैं तमाम वो एदारे खास तो पर यहां आपको आपने देखा होगा कि यहां Will Fair अदरे बहुत सरी लोग यहां बहुत सरी लोग है जो डेली बन्याद पर मुक्तलिफ जेलों कों ब지हीं खाना पुचाता हैं घरों तक भी खाना पुचाते हैं वो लोग जो डिसेबल लोग है वो लोग जो पूर नीडियों महां तक खाना पहुचाते हैं आज सिंद्ध हकूमत ने आने वाले वक के अंदर बहुत सरे चीज़ें फैसले होंगे उसके लिए दो सो रुप्या पर केस जो है वो आज डिसकस हुआ है आज यह हमारे हैज़ मिनिस्ट्रिय और साथ में दीगर मिनिस्ट्रियों ने यह राय दिये तो यह देटर कैसे निकालेंगे आप लोग देखें अब हमें यह तो पता है ने कराची के अंदर हवाम कितनी है अगर डेट कोर हवाम है तो दो सो पर केस के एसाब से तीन टेंपे मुटिप्लाय करें छे सो रुपे पस केस होता है नी मदब के सिदारे की इसमें आप लेंगे और किस तरह उनके साथ पैटके इसका कोई ऐलाय फॉर्म करेंगे देखिए इसके अंदर अभी सेलानी हमारे लिए इसका अगर बात करूं लेकि हमने एडवाइजिस लिए हैं जो बन्यादी तोर पर हर जगा पर चीजे हैं मुझूद हैं हम तो वह बारा बारा लंगर खाने के इसतान ही कर रहें अभी इस वक्त अगर कुछ हमने एक फैसले तो करें ना कोई नो को डिसीजन लेने इस वक्त यह जो वबा है इंटरनेशली वबा है और यकर वबा को देखें तो पार्शल लॉक्डाउन हो गया लेकिन यह फिर कप कितने कितने टाइम में फैसला होगा और यह कप किंक्लूजन निकलेगा कि इतने लोगों को हमने हर सूरज जो है कुछ ना कुछ बाटी जे सकती हो देरी है डॉक्तर यासिस अदीकी साहब ने भी हमें जॉइन किया प्रोग्राम में उनको प्रोग्राम में फॉर्मली वेलकम करते हैं पीस पी से सर बात करें हम इस वग्ड कोवर्ड नाइटीन के हवाले से कि जिस तरह इसकी कॉंस्टिवेंस पूरी दु जो जिस तरह गिंगी कॉर्टेज इंडस्ट्री या स्मॉल बिजनसेज वो सबसे ज़ादा फैक्टोर हैं उनके लिए कौन से सब्स्टिटूट होना चाहिए था क्या सेंट गर्मेंट को पहले सब्स्टिटूट के साथ आना चाहिए था पॉसिबल था उनके लिए या यह और बाद में रिप्लेस्मेंट के सबस्टिटूट के साथ आते हैं अव्जू बल्याम ने शिताउन जी बिसमले रखमाने रहीम अलवीना आज जो पुजिशन थी पूरे शहर की वो आपके सामने है किस तरह क्योंकि से नहुकूमत के एकदाम जो भी रोने करोना वायरेस प को बताएं क्योंकि इनके वुजरा दो दिन पहले कह रहे थे कि शेहर को लॉगडाउन नहीं करा जाएगा अब इनके जो स्टेप्स लिये जाते हैं आज आपका शेहर एक तरह से पार्शली लॉगडाउन था शारा शेहर अब उसमें उसकी वेसे यह होता है जब इस तरह की कंडिशन होती है तो पैनिक और जादा क्रियेट होता है अवाम के अंदर और जब अवाम पैनिक में आ जाती है तो फिर आप चीजें कंट्रोल नहीं कर सकते हैं उसी वज़ा है कि अवाम को समझ ही निया रही है करें कि वो जा के आप किसी भी ग्रोस्टी स्टोर पे चले ज जाएगी हो भाई अगर आप लोग और शॉप्स इन कराची में कल रात को ग्यारा बजे जो है शॉप्स बन हो गई और एक्शली बात ये है कि अगर ये अवाम को कॉन्फिडेंस में लें और प्लाइनिंग के साथ चलें तो इस तरह पैनिक मोड नहीं क्रियेट हो ये वाला वेगा आप उच्छुट ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद ये इसे कांटिनिव करेंगे और इस पर मजीद बात करेंगे ये भी जानने की कोशश करेंगे कि इन तमाम तर मेजर्स के इलावा और क्या स्टांस ऐसा हो सकता था जो के बहतर था एक छोटे से वक्ते के बाद स्टेविस तो इनसाइडी नियूज वेलकम बैक अफ्र ब्रेक। दिरेक्टर्स दिये गए हैं सिंध गर्मेंट की तरफ से जो के बहुत क्लेर थे क्या चीज़े खुलनी है क्या चीज़े नहीं खुलनी तुबी क्लोस लेली कहा गया था रेस्टरांट शॉपिंग मॉल्स पब्लिक पार्क्स सी विव बीच गर्मेंट ऑफिसे इंटर सिटी ब इसका कहा गया था कि खुली रहेंगी तो पर सवाल ही होता है जो छोटे GT स्टोर्स जिनको हम मकामी जबान में पच्चून की दुकान से जानते हैं और जी जी टी स्टोर्स क्यों बंध हो रहे हैं यह क्यों जो होलसेल की शॉप्स हैं यह इस्टिशन जहां से खलेर होती है उनको क्यों बंद किया जा रहा था जो restaurant सिर्फ रस्रिफ take away करवा रहे थे और वो dining नहीं करे थे उनको क्यों बंद करे थे ये overall जो management है ये lack of management है ये administrative power मस्बूत नहीं है Pakistan People's Party बार बार हकूमत करते हैं सिनके सूबे में क्या इतना control नहीं होना चाहिए उनका कि हर एदारे को check-in balance दुरूस्त करके देखे उनको लूप में रखे अलवीना मिरेखल में lack of administration and lack of coordination है एदारों के बीच हुए जो इस time situation है एक तो सबसे पहले वजीर आलो या इनके information minister को आना चाहिए और आवाम को confidence में लेना चाहिए इनके next step next measures किया है ताकि आवाम उस हिसाब से तयार हो उनको पहले से पता हो क्या चीज होने जा रही है उसकी वैसे panic नहीं create हो अब मसला आपके साथ यह आ रहा है कि आपकी police के already grooming नहीं हुई भी है जो police का आपका lower staff है वो आपको भी अंदाज है अवाम को ही पता है किस तरह उनका बात करने का अंदाज है किस तरह के वो लोग होते है अब आज भी कराची की situation थी आपने बड़ी wholesale सारी markets बंकरा दी आपने restaurants बंकरा दिये जो online के थे जो delivery का था वो भी system सारा बंकरा दिया आप अगर markets में निकले है अजीब खौफ की फिजा है एक police की mobile गुजर रही होती है और अंदर सी बैट के police वाला बोल रहता है बंकरो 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 उसके बीचे बहुत से ऐसे करियानी की दुकाने राशन की शॉपस हैं वो भी बंद करवा दी गई है इसी वज़ा से एक टेकवे रेस्टरॉन से मेरी बात जब हुई वो ये कह रहे थे कि हमारे पास जो है इस वक हम टेकवे कर रहे हैं लेकिन उन्होंने मुझे कुछ और सरकिम्स्टांसिस बताए वो भी मैं आपको बताऊंगी क्या सूरतहाल वहां पे हो रही है लेकिन यहां पर हमें कॉल पर जॉइन किया है जफर अबास साब ने सोचल आक्टिविस्ट हैं आपको प्रोग्राम में खुशामदेद कहते हैं सलाम अलेकूम सर इस वक्त आप सक्खर में मौझूद हैं और अप्रॉक्सिमेटली हजार जाहरीन आ चुके हैं इरान से और एरान ने भी एनाउंस कर दिया है के पाकिस्टान में अल्ला ना करे लेकिन एरान का कहना है के मिलियन्स विल डाएन पाकिस्टान लेकिन अल्ला करे किसब खैरो यहां पर किया सूरत रहा है ओवराल सक्खर में और संध हकूमत की जहां पे बहुत तारीफे हो रही हैं, आन ग्राउंड आप मौजूद हैं, क्या हो रहा है वहाँ पे सक्खर में इस वक्त? क्या है, तो यहां के ग्राउंड वीडियो लोड हैं, क्या है उने उनने इचया हैंग्योज बॉला की आप लोग यहां आएं प्लीज विजट करें देखें तो मैं तो कल रात में हमारी टीमें पहुंच गई थी और मैं इस वक्त यहां मौझूद हूँ तो हमने देखा कि खाने का सिल्सला चल रहा था और कुछ सफाई सुटराई प्रॉलम सी वो बता दिये तो वो इंतदामिया ने बोला कि कल सुबह तक हल कर देंगे अब मसला यह था बहुत सारे इसमें मरीज हैं कोई हार्ट पेशन्ट है आज सुबह भी एक कोईटा में हार्ट पेशन्ट के हार्ट इटाइक हो गया दर्वादा बार से बंद कर दिया था कि तो जो चीजे उन्होंने हमें बोली तो वो तमाम चीजे वें ने सात बडी काड़्यों में पहुंचा दिया उसके अंदर आप सार बता रहें प्रॉसेस के जहां पर जस्तर आप और किसी को कुरंट्टीन में रखा जाता है कोई हाट पेशन्ट हो सकता है कोई डाएबट होना उनकी तबियत का ख्याल देखना कॉरंटीन में यह तो नहीं है कि आप ने एक जगा बनाई और फेक दे मापे लोगों को यानि उसके इड्मिनिस्ट्रेशन स्टॉंग होनी चाहिए वहान जो है इसकी बेस्ट इग्जाम्पल है जिस तरह उन्होंने दो दिन के अंदर अंदर किस तरह हॉस्पिल्स बनाएक इस तरह चीजों को नोने चेक इन बैलन्स उसका रखा तो सिंध हुकूमत से क्या आप इस वक क्यात खतम कर देंगे क्योंकि आज मजीद पहुंचे ना 600-800 लोग तो यह तो एक बूरी बस्ती बस गई है वहां पर तो अब लाज़मी बात है मैं तो खुद अभी रुका मों किया से कैसे हिलूँ तो अब बस यह कि अब देखें कर दिन तक को उन्होंने बोला कि जो हलकी बिल्की में अगर कोई कमी बेशी रह गई है उसको बेतर करेंगे लेकिन इस लो जो डीजी खान में जाहिरीन है वो खुले आस्मान के नीचे पढ़े हुए है उनके लिए काम करना है बुजदार साब को सोचना पड़ेगा वजीराल पंजाब को के यह लोग इनसान है यह क से उद्स एन इसाइडी नियूस आपने जफर साब को भी लिया लाइन पे और उनसे भी आपने स्टांस ले लिया उनों ने क्लियर किया कि जो सिंध हकूमत थे उनकी पगरस अच्छी है इसी तरीके से डवल्यू एचो हम नहीं किया रहे है डवल्यू एचो जो आपकी है और देशने उन्हों ने खुद का क हैं दूसरे जाने भी ओवराल सिचुवेशन के अंदर प्राक्टिकली कहा कहा पे फ्लॉज हैं कराची दुबाई से अगर आग आगया है कोई शखस उसकी कोई स्क्रीनिंग में उसकी कोई टेस्ट वगरा नहीं हुआ उसको कॉल करके कहा जा रहे है कि हैव और कॉरंटीन ल अगर प्रोफर स्केनिंग अगर हो जाती तो आज यहां तक हम नहीं पोचते हैं आज यहां आपके पजाब में आप लोग खुद कहते हैं पीछे की बात ना करें आपसे अभी कितने लोग है अभी दॉक्तर यासर साब आपसे कह रहे हैं वह अभी उन्हें प्रोग्रम में तरही बात की वह क्या रहे हैं अचिनियों और यहां पुलिस फालो को यह नहीं मालुम कि कहां किस जगा को बंद कराना है किसू नहीं बंद कराना यह क्या आप लोग का फ्लॉ तो दिन पहली फैसल हुआ है आपको पता है कि आज को आज आज को इंप्लिमेंट होना था और आपने बैतना और ङंदने गया आउटना इसा। पर अपने लिए कारूबार बंड करना है। अचे की लिए कारूबार बंड करना है। लेकिन यह आपने और मेने मिल के बाइसित कौम लड़ना है इस करोना से लेकिन वो डेफिनेटली दुरस्त बात है लेकिन नईम साब इस तरह अगर कोई अधारा आता है और किसी शॉप बाले का वो समान बाहर रखता है सफाई के लिए वो उठा के ले जाए उनसे और उनको बोलें कि अब आपको ये ब्राइट देनी पड़ेगी तो ये किस हैसियत में वो ये कर रहे है देखें जहां वाइलेशन होगी अगर मैं आपको बता हूँ 144 अगर मैं इंपलीमेंट है और 144 में 20 लोग कठे नहीं हो सकते और वहाँ इस्तिमा हो जाए एक बात ये कि तो फिर मीडिया से आज अगर उन्हों ने ये बात देखें नहीं लगाई ये कि आप कोशिश करें के मैं भी आपकी जवाब की तरफ ही आ रहा हूँ समान क्यों उठा के बार रखा बात ये रकावट है तो खड़ी की ना कोई नीद वो बाहर निकाल के सफाई कर रहे है सर सिंपल सवाल इसका जवाब इतना समान था कि पूरी तो उठा के दुगार बार रखोगी सिर्फ जनरेटर उठा के एक लाग बीस अधार बगोल के उनसे मांगेगा ऐसा नहीं हो सकता कोई वाइलेशन की होगी उसको पर उसको नोटिस जा रही होगा उसको आप ब्रेकिंग करें उसको चलाएं हाइलेट करें उसको पर बगाईदा अगर उनफॉटनेटली क्या ही बात होती है अगर मैं चानल पर इस तरह चलवा सकती वह फुटेज क्योंकि कहीं न कहीं पर भी जो हैं हम लोग के भी हाथ बंदे होते हैं और फिर जिन एरियास की बात हम करते हैं मुझ पर 2000 बिलियन का हरजाना लग चुका है जब मैंने वोटर बोर्ट की करॉप्शन की बात की थी अब मैं और हरजाने नहीं लगवाना चाहती है अपने उपर जफर अबास साब आप से जानना चाहूंगी मैं इस सिचुवेशन में जो मेकानिजम है ओवरॉल अपैरेंटली तो बहुत बहुत अच्छे मेजर लिये जा रहें लेकिन कहीं न कहीं पर हमारे फ्लॉस इस वक मौझूद हैं आपको क्या लगता है कि सिंद हुकूमत को कौन को कोंसे मेजर्स लेने चाहिए और वफाग को कौन से मेजर लेने चाहिए 것으로कूद हैolla कमारे साथल को कजू है कि और वफाग को कहां हेल्पाउट करना चाहिए आपको तैंकि बात यह कि कौम स्पेक कर रही थे पहले तो 10 मेन लगा दी है कौम से पहले थे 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 तो लोग स्पेक कर रहे थे कुए अभी बड़ा पेके जनाओंस करेंगे sponsorship और कह एंके इसफे कि व्यशिय है इस हाधो ओए आंप तो मैं आपके तो.. आप पे बुरा टाइम है का मैं इसको फेस करूँगा और हर जगा पे में पेश पेश रहूँगा लेकिन बारहल यह कि आपके सामने क्या हुआ का के बात यह कि यह वबा फेल गई और आपको खांसी आजाए नजला आजाए जुकाम आजाए हम उनसे यह चाहते हैं खुदा के लिए बात यह कि इसकेनिंग से सिस्टम अपने हाद में लिया हुआ है उसको दुरस करें और जो इस वक वर्ड बैंग ने जो इस वक बात यह कि थोड़ा कुई पेकेज जिनों ने अनाउंस किया है वो खुदाया तमाम सुबहों तक उनको एकसिस करें ताकि और मजीद सबसे पहले जो आपके बॉर्डर्स हैं या आपके जो एरपोर्ट से उस पर आप स्क्रीनिंग अपनी अच्छी करें जो आपने बात करी वैसी मेरा भी एक जानने वाला दुबही से भी आया है यूके से भी आया है दोनों की बड़े मज़े से टेलते वह अंदर से बाहर आ जब आगे तो दुबही वाले को एक कॉल आगई कि आपको अगर साथ देन आट देन बाद फीवर हो जाए तो आप हमसे रापता गर लिएगा इस तरह की एक कॉल आ गई तो आइटिंग स्क्रीनिंग सबसे पहले आप अपनी बेतर बनाएं और जो लोग बॉर्डर से आरहे जैसे ताफ़तान इदर से आरहें उनको किसी एक जगह आइस लेट करें प्रॉपर फैसिलिटीज के साथ वहीं पर पर अगर कुछ भी नी कर सकता है तो गर चला जाए उसको चीम रहने का हक लिए आप ही कहते हैं कि ताफ़तान बॉर्डर पे जो जाईरीन थे उनको वही देफिनिटली वहीं पे आपको करना चाहिए था आप वहां अगर फैसिलिटीज नहीं दे रहे हो और वहां पे जो जफर भाई बात कर रहे हैं जो हाल है चीजों का वाश्रूम से लेके खाने पीने की सारी फैसिलिटीज वो खुदाना खासता दूसरी बैमारियों में मुपत कोई चूँ नहीं है जफर अब कॉल पर हमारे साथ हैं जफर अबास साब जस्ता डॉक्टर यासर भी यही कह रहे हैं कि कारिंटीन करना बलूचस्तान में बहतर था अगर वो ताफ़तान बॉर्डर से आ रहे हैं तो इनको डिरेक्टली सिंद भेज देना यह दुरूस फैस जफर अबास साब कॉल पर मौजूद है हमारे साथ ठीक है यहां पर कांटनियों करते हैं आपके साथ जस तरह मेजर आप कह रहे हैं कि स्क्रीनिंग का जो अमल है वफा को यह मौनिटर करना चाहिए कि अब वफा को हर सुबे को इंडिविजल कापासिटी में भी मौनिटर क करना चाहिए जस तरह आगर बलोचस्तान के साथ वो लूप में रहें क्योंकि बलोचस्तान की हालत सबसे जादा खतरनाक है और यह पेशिंट्स आए ही हमारे पास साफ़तान बॉर्डर से हैं अलवीना देखें यह चीज ना गलोबली हो रही है सबसे जादा इसकी जो स्ट मेजर्स इस वक्त हर सुबह को इंडिविज्व कास्टी में लेने की ज़रूवत है और वफाक को कौन से मेजर्स लेना चाहिए इस वक्त अगर इसलोग नहीं लेंगे जिम्हतारी तो और कौन लेगा है यह अगर इसी लड़ाई जगड़े में पड़े रहेंगे मेरी जिम् तो पिर कल आवाम से वादे क्यों किये थे के तब दिली और फलाना और डिमादा और ये और वो ये सब बाते क्यों की थी भाई ठीक है लोगों के साथ जो जुम हो रहें लेकिन इसको क्या करना चाहिए और हर सूबे को इंडविजल कपास्टी में क्या करने के सख जरूत है लेकिन मैं समझता हूँ कि इसको जिम्मेदारी जाए वो सूबे वफाक सब्की है क्योंके जो लोग है वो पाकिस्तान के शहरी है और जो लोग ये मुन्तखब नुमाइन दे हैं चाहिए वो सूबे में हो जाए तो पाक में हो इस लड़ाई जगरे से उनका कोई तालुक नहीं है इस लोग खुल आसमानों के निचे पड़े जिनका 14 जिन कोई टैस्ट रुए नहीं वह जिस्तान में जिनको किसी ने पूछा ही नहीं कि आप अपारा उठा के शिन में लागे डाल दिया गया उनको 14 जिन अब उसके बारा उठा के चौदा दिया तो यह क्या बिचारे किसी कि इस जिए शिए फीड्र है किसी की बेटी है कि सबसुर है तो थोड़ा भी आपके दिल में रही हो ए अगए तो यह तो यह तो यह तो लाशों की नहीं काफी होगा बाखी नहीं को मानने के लिए तीक है ठीक है बौत बहुत शुक्रिया जपर साभ ब्रॉग्रम में शरकत करने के लिए ओवराल इस सिचुएशन में आपको आप क्या लगता है कि कौन से चालेंजिस आपको फेस करना पड़ेंगे तक हम लोग चीख रहे थे पहले दिन जब इमर्जनसी स्कूलों में नाफिस की थी तो हम पे बहुत तंकीद हुई थी आज मैं अगर बात करूँ पाकिस्तान की जमात है भाई हमारे थोड़े से एक्साइडिट थे और सुड़ा सा पुछे में भी आगे थे कि सारे लागे सिंद में बर्रे सिंद क्या मैं बता हूं यह सिंद धरती माँ धरती है पाकिस्तान पीबस पार्टी लेकर आजाए हम अबी तक उफ नहीं कर रहे ह हमारी डिरेक्शन भी ठीक है और हम मेंटली फिजिकी तोर से हमारे हेल्फ देपार्टमेंट पीडिये में हमारा बलुचस्तान में ट्रीट होने चाहिए थे क्योंकि ताफ्तान बॉर्डर से आये थे जिस तर डॉक्टर यासर भी वही कह रहे है और हर बंदा जो सेंसिबल ह तो यही कह रहा है कि उनको वहीं कॉरंटीन में रखना चाहिए था वहाँ पर यह बलुचस्तान की जो प्रॉविंस है वो क्या कर रहा है इटसेल्फ तेखिए बलुचस्तान हकूमत का और वफागी हकूमत का है इनका जो एसोपी सायन हुआ वो एसोपी के अंदर जो चीज